लिखकर रख लो, नीलामी में इन 10 खिलाड़ियों का बिकना नामुमकिन है, क्योंकि अभी तक की रिपोर्ट्स तो यही बता रही हैं कि ये 10 खिलाड़ी जिनके नाम आज इस वीडियो में बताऊंगा वो IPL 2023 की नीलामी में नहीं बिकेंगे। चलिए इनके नाम देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले IPL का हर फैक्ट, हर न्यूज सबसे पहले लाते हैं। लाइक और शेयर भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन नीचे हिट कर दो, बेल आइकन दबाओ। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं इस लिस्ट की पहले खिलाड़ी से। पहला नाम जो कि इस लिस्ट में सुनहरे अक्षर में अपना नाम दर्ज करवा रहा है वो है जयदेव उनटकट। दोस्तों जयदेव उनटकट के बारे में कहावत थी कि एक जमाने में ये जो 16 करोड़ रुपए का खिलाड़ी बिका था, आज स्थिति ये हो गई है कि कोई 16 रुपए देने को तैयार नहीं है। पिछले 3 सालों से सिर्फ 8 IPL, 18 माफ कीजिए IPL मैचेस खेले इन्होंने, जिसमें सिर्फ 14 विकेट ये निकाल पाए हैं। बड़ी चीज ये नहीं है, बड़ी चीज ये है कि हर साल इनसे उम्मीद जताई जाती है कि एज ए इंडियन पेसर जो कि इंटरनेशनल cricket भी भारत के लिए खेल चुका, कम से कम इस साल आके कुछ तो करेगा, लेकिन ये ट्रायल्स में ही किसी को इंप्रेस नहीं करते। इनको प्लेइंग 11 तक में पिछले सालों से अब जगह मिलना बंद हो गई है। तो जयदेव उनटकट एक सुनहरे अक्षर का नाम है जो इस साल की नीलामी में नहीं बिकने वाला है। पिछले 3 साल में सिर्फ 14 विकेट एक भारत के इंटरनेशनल कद के तेज गेंदबाजों को एक्सपेक्ट नहीं करता। उनटकट के लिए ये नीलामी शायद आखिरी ही बचे। दूसरे खिलाड़ी जिनका बिकना सबसे मुश्किल है और इनका बिकना मुझे थोड़ा सा दुख देता है, इनका नहीं बिकना, लेकिन क्या करें भाई, जब समय का पहिया ऐसे ही चलता है। नाम है मोहम्मद नबी, अफगानिस्तान के मोहम्मद नबी 37 साल के हो चुके हैं। एक फ्यूचर पर्सपेक्टिव देखते हुए एक विदेशी प्लेयर को इस उम्र में कोई भी टीम नहीं खरीदती है। ये IPL की नीलामी का इतिहास है। दूसरी बड़ी चीज है, इनके साथ बहुत बुरा हुआ है, ये जिस भी टीम में गए हैं 4 फॉरेन प्लेयर रूल के कारण इनको जगह ही नहीं मिली है अपनी टीम में खेलने को, क्योंकि ये बहुत बहुत क्रीम T20 खिलाड़ी है। तो मेरे हिसाब से इस बार की नीलामी में इन पर बिडिंग नहीं होगी। पिछली बार भी जब ये बिके थे तो बेस प्राइस के अराउंड ही बिक गए थे, तो इस बार तो इनका बिकना नामुमकिन ही रहने वाला है। नबी दूसरे खिलाड़ी होंगे जो अनसोल्ड होंगे। आगे बढ़ते हैं, तीसरा नाम जिसने बनाई इस लिस्ट में जगह जो होगा अनसोल्ड, वो है ऑस्ट्रेलिया का एडम ज़ैम्पा। स्पिनर के रूप में एज ए विदेशी प्लेयर बहुत मुश्किल होने वाला है एडम ज़ैम्पा के लिए, नामुमकिन प्रोसेस रहेगी। पिछले साल की नीलामी में बिके नहीं थे, आखिरी बार 2020 में ये इंडियन प्रीमियर लीग खेले थे। IPL के इतिहास में अभी तक 14 मैचेस खेल चुके हैं एडम ज़ैम्पा, जिसमें 21 विकेट निकाले। तो प्रदर्शन तो सही रहा है, लेकिन समस्या यह जाती है कि विदेशी स्पिनर को 4 फॉरेन प्लेयर रूल के कारण प्लेइंग 11 में जगह देना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि आपके पास ऑलरेडी इंडियन विकल्प बैठे होते हैं टीम में। हर टीम के पास इंडियन डोमेस्टिक और इंटरनेशनल स्पिनर्स बैठे होते हैं और संख्या भी बहुत ज्यादा है, इसीलिए इनकी प्रासंगिकता किसी टीम में नहीं हो पाती है। यार देखो सीधी बात है, हिंदुस्तान में ऑलरेडी स्पिनर है, जब आप बाहर से डिमांड है ही नहीं, ऑलरेडी देश में ही डिमांड है, तो बाहर से कौन एक्सपोर्ट इंपोर्ट कराएगा, जाहिर है इसलिए नहीं बिकते हैं। चौथे खिलाड़ी है इस लिस्ट में, बड़ा नाम एविन लुइस। वेस्ट इंडीज के एविन लुइस की प्रासंगिकता IPL में खत्म हो गई और इसके कई कारण है। सबसे बड़ी IPL की हिस्ट्री इनकी बड़ी खराब है। अभी तक इंडियन प्रीमियर लीग में टोटल 27 मैचों में सिर्फ 654 रन बना पाए हैं एविन लुइस, और यही एक कारण रहा है कि राजस्थान रॉयल्स, मुंबई इंडियंस कई टीमों में ये पास ऑन पास ऑन होते रहे हैं।
अभी की परिस्थिति में एज ए वेस्ट इंडीज का खिलाड़ी कोई भी ऐसा खिलाड़ी मौजूद नहीं है जिस पर हम बहुत बड़ी बिडिंग एक्सपेक्ट कर रहा हूं पूरी नीलामी में, और इसीलिए इस बार वेस्ट इंडीज के खिलाड़ियों की कीमत भी कम रहेगी और बहुत सारे अनसोल्ड होंगे, जिसमें एक नाम एविन लुइस का भी रहने वाला है। पांचवें बड़े नाम जो कि इस साल की नीलामी में अनसोल्ड हो जाएंगे वो है जेसन रॉय। यार देखो, इंग्लैंड के जेसन रॉय T20 cricket की जब हम बात करेंगे, इस खिलाड़ी की महत्व तो बहुत है, लेकिन इनकी वैल्यू इसलिए कम हो जाती है क्योंकि ये कभी इंडियन प्रीमियर लीग को सीरियसली लेते नहीं है। ये पिछले बार भी गुजरात टाइटंस में बिके थे, बिना मैच खेले ऑलरेडी बिक गए, टीम ने पैसा लगा दिया, नीलामी चली गई, टीम का पैसा नीलामी में से कट गया बैलेंस पर्स में से, at the end Jason Roy ने मना कर दिया। तो टीमें इन पर विश्वास नहीं जताती। पिछले 5 सालों में सिर्फ 13 मैचेस खेले इंडियन प्रीमियर लीग में, जिसमें 329 रन बनाए, जो कि इस कद के खिलाड़ी के लिए बिल्कुल सूटेड नहीं है। तो भारत की विकेट और IPL इनको सूट ही नहीं करता, इसलिए इनका ना बिकना बिल्कुल सही है, ये नहीं बिकने वाले, अनसोल्ड रहने वाले हैं। छठवें प्लेयर जो कि होंगे अनसोल्ड, नाम है दोस्तों इनका ईशांत शर्मा। ये बहुत बड़ा नाम है क्योंकि इस खिलाड़ी की प्रासंगिकता बहुत है हिंदुस्तान की cricket में, तेज गेंदबाज है, लेकिन यार परफॉर्मेंस इशू है। आप देख रहे हैं इंडिया की जो नेशनल टीम है उससे लगातार बाहर बैठे हुए हैं। दूसरी बड़ी चीज है, इंडिया के सिलेक्शन से तो बाहर है, लास्ट 3 सालों में IPL में सिर्फ 4 मैचेस खेले और 1 विकेट निकाला। तो वही बात है कि तेज गेंदबाज जिसकी एज कम होता है, जिसका करियर कम होता है, वही इनको काट रहा है। ईशांत शर्मा करियर शायद एंड पर है। आप पिछले 3 साल में अगर सिर्फ 1 विकेट IPL में निकालोगे तो कोई भी टीम आपको नहीं खरीदेगी। This is a fact and this is a truth. तो ईशांत शर्मा छठवें खिलाड़ी अनसोल्ड रहने वाले हैं। सातवां नाम जो कि रहने वाला है अनसोल्ड, बड़ा नाम है जिमी नीशाम। जी हाँ दोस्तों, जिमी नीशाम इंडिया की पिच इनको कभी सूट हुई नहीं। सबसे बड़ी चीज कि इनकी एक बहुत बुरी आदत है कि ये शायद पी कर या कुछ भी कर कर, शराब पी कर, ये ट्विटर पर IPL के बारे में, इंडियंस के बारे में कई सारी चीजें बुरी लिख चुके हैं। लेकिन बड़ी चीज ये नहीं, बड़ी चीज ये है कि IPL में अभी तक 12 मैचों में पिछले 3 सालों में 8 विकेट निकाले हैं और सिर्फ 61 रन बनाए हैं। तो पिछले 3 साल में अगर कोई ऑलराउंडर के कद का खिलाड़ी सिर्फ 61 रन बनाता है और सिर्फ 8 विकेट निकालता है, मतलब हर साल ये खिलाड़ी सिर्फ 2 से 3 विकेट निकाल कर देगा, कोई भी डोमेस्टिक खिलाड़ी निकाल देगा, तो एज ए विदेशी प्लेयर भी इनकी कोई प्रासंगिकता नहीं है। नीशम का बिकना नामुमकिन है, ये भी अनसोल्ड रहने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आठवां प्लेयर जो कि इस साल हो जाएगा अनसोल्ड, नाम है करुण नायर। यार इस खिलाड़ी के साथ जो हुआ वो बहुत बुरा था क्योंकि 300 रन मारे थे, भारत में ही खेलते थे टेस्ट cricket, लेकिन उसके बाद से जो कुछ भी हुआ वो बहुत खराब था क्योंकि 2019 के बाद से ये एक्शन से आउट है। लास्ट 4 सालों में IPL में 8 मैचेस में सिर्फ 37 रन बनाए। तो यहां से एक चीज पता लगती है कि लास्ट 4 सालों से बहुत ज्यादा मैचेस उनको खेलने को मिले भी नहीं है, और जिन मैचेस में खेलने को मिला भी है आप एक 50 तो बना ही सकते थे, अब एक बार तो 70 रन बना ही सकते थे। 8 मैचों में 37 रन बताता है कि यार इनका करियर भी एंड है इंडियन प्रीमियर लीग में। हाँ, ये एज ए टेस्ट प्लेयर बहुत बड़े बन गए थे, 300 रन मारे थे, लेकिन उसके बाद से उसके नेक्स्ट मैच से इनको ड्रॉप किया एंड उसके बाद स्थिति यह है कि वो आज तक फिर कभी उभर के खिलाड़ी के रूप में आ ही नहीं पाए। करुण नायर 8वां नाम हो जाएंगे अनसोल्ड। नौवां नाम जो कि अनसोल्ड होंगे साउथ अफ्रीका के वैंडर डसन। यार डसन जब आए थे 3 साल पहले तब उम्मीद थी इनसे बहुत ज्यादा, बट अब सबसे बड़ी चीज जो इस साल इनके अनसोल्ड होने के लिए जा सकती है वह है इनका फॉर्म में ना होना। आपने देख लिया उस तरह के फॉर्म में नहीं है। 2022 में 3 मैचेस खेले थे, सिर्फ 22 रन बनाए थे। तो इनके साथ भी वही क्राइटेरिया लगता हुआ दिख रहा है कि डसन को भारतीय पिचेस सूट होती नहीं है। तो जो एबी डिविलियर्स या फाफ डु प्लेसिस या डीकॉक को भारतीय पिचेस पे बहुत मजा आता है खेलने पे, उसके ही काउंटर पार्ट वेंडर डसन को नहीं आता है। And this is a fact जो दिख रहा है। सो नौवें खिलाड़ी डसन अनसोल्ड हो जाएंगे। 10वें प्लेयर जो कि हो जाएंगे अनसोल्ड वो है बांग्लादेश के शाकिब अल हसन। अवेलेबिलिटी है, परमिशन है, ये दोनों चीज इनके साथ बहुत बड़ा इशू है, क्योंकि बांग्लादेश का cricket बोर्ड एनओसी देता नहीं है। पिछले साल की नीलामी में अनसोल्ड रहे थे, तो क्योंकि एनओसी का बड़ा दिक्कत है, आप एक विदेशी प्लेयर को 3-4 करोड़ में खरीद लो, खेलने ही नहीं आया, बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती है, टीमें परेशान हो जाती है, आपको रिप्लेसमेंट बैकअप मिलता नहीं है। इसीलिए हसन का जो कि बड़ा नाम है, बिकना नामुमकिन नजर आ रहा है, अनसोल्ड होंगे। ये 10 खिलाड़ी है दोस्तों जो कि होने वाले हैं अनसोल्ड। अब आप बताइए कॉमेंट बॉक्स में, ये तो मेरे हिसाब से थे, कॉमेंट बॉक्स में आप बता दो कि आपके हिसाब से इनमें से कौन बिक सकता है। अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखना, टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक, इस वीडियो को लाइक और शेयर करो, चैनल को यहाँ के नीचे से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ।